नमस्कार, लखनऊ वेदर रिपोर्ट में आप सभी लखनऊ उत्तर प्रदेश के दर्शकों का स्वागत है। अगले मौसम की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिल सके। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपने जिले का नाम जरूर लिखें ताकि हम आपके जिले से जुड़े मौसम की जानकारी दे सकें। तो आइए जानते हैं लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल।
तो आइए देखते हैं कि तीन और चार नवंबर को भारतीय मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में कैसा रहेगा मौसम का हाल और क्या है मौसम पूर्वानुमान। उत्तर प्रदेश में इस समय मौसम में तेजी से बदलाव देखने को मिल रहा है। उत्तर भारत में जहां ठंड ने दस्तक दे दी है, वहीं पहाड़ी इलाकों में भी जमकर बर्फबारी हो रही है। नई दिल्ली में सुबह के वक्त कोहरा भी देखने को मिला है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक तीन और चार नवंबर को सुबह के वक्त कोहरा छाया रहेगा, जबकि पाँच से सात नवंबर तक बादल छाए रहेंगे। मौसम विभाग के मुताबिक छः और सात नवंबर से देश में दो पश्चिमी विक्षोभ के कारण उत्तर से लेकर मध्य भारत तक ठिठुरन बढ़ेगी। पूर्वानुमान के मुताबिक पहला पश्चिमी विक्षोभ ने कश्मीर में दस्तक दे दिया है। एक व दो नवंबर से जम्मू कश्मीर, हिमाचल और उत्तराखंड में बर्फबारी के साथ ही बारिश के भी आसार हैं। दूसरा पश्चिमी विक्षोभ तीन नवंबर को आने की संभावना है। इसके कारण पाँच से छः नवंबर तक कश्मीर से लेकर हिमाचल और उत्तराखंड में भारी बर्फबारी होने का अनुमान है। इसके कारण आठ व नौ नवंबर से उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, दिल्ली समेत कई राज्यों में तापमान में भारी गिरावट दर्ज की जाएगी। उत्तर प्रदेश में सबसे ठंडी रात वाला दूसरा जिला रहा कानपुर। कानपुर में हवा की दिशा बदलने से गिरा न्यूनतम तापमान। बंगाल की खाड़ी से नमी लेकर गंगा के मैदानी क्षेत्रों में आ रही दक्षिण पश्चिमी हवा से न्यूनतम तापमान में गिरावट से रात में ठंड बढ़ रही है। वहीं पश्चिमी विक्षोभ से पहाड़ों पर हल्की बारिश और बर्फबारी के बाद मैदानी इलाकों में तेजी से ठंड बढ़ने की संभावना है। जबकि उत्तर प्रदेश में लखीमपुर के बाद कानपुर में सबसे ठंडी रात रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग ने हिमालय पर पश्चिमी विक्षोभ के कारण पहाड़ों पर हल्की वर्षा की संभावना जताई है। इसके बाद गंगा के मैदानी इलाकों में भी रात के तापमान में और कमी आ सकती है। उधर एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र दक्षिण पश्चिमी बंगाल की खाड़ी पर है। साथ ही चार नवंबर से एक और पश्चिमी विक्षोभ जम्मू कश्मीर में पहुंच सकता है, जिसके कारण हवा की दिशा फिर से बदलेगी और ठंडक बढ़ेगी। वहीं आगरा में बढ़ेगी गुलाबी ठंड, हल्के फुल्के बादलों का भी फिलहाल रहेगा असर। आगरा में मौसम बदल गया है। बुधवार सुबह धुंध और हल्के बादल छाए रहे। दिन और रात के तापमान में कमी आएगी। 10 नवंबर तक बादलों के बने रहने के आसार हैं। दरअसल जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान के बॉर्डर पर पश्चिमी विक्षोभ पूरी तरह से विकसित हो चुका है। हवा में नमी अधिक होने के चलते दिन और रात के तापमान में कमी आएगी। 10 नवंबर तक बूंदाबांदी के साथ बौछार भी हो सकती है। गुलाबी ठंड बढ़ने से इनकार नहीं किया जा सकता। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ और पहाड़ी क्षेत्रों में हो रही बर्फबारी के चलते हवा में नमी की अधिकता हो गई है।
इससे गुलाबी ठंड बढ़ रही है। आगामी दो से तीन दिनों में यह और भी बढ़ जाएगी। उधर वाराणसी में मौसम का रुख लगातार बदलाव की ओर होने के बीच अब बादलों की सक्रियता के संकेत हैं। माना जा रहा है कि आने वाले कुछ घंटों के बाद पश्चिमी विक्षोभ के असर से बादलों की आवाजाही और ठंड का दौर भी पूर्वांचल तक असर कर सकता है। वातावरण में यह मामूली परिवर्तन दक्षिण में चक्रवात की वजह से माना जा रहा है। हालांकि अब पछुआ हवाओं का दोबारा जोर शुरू होने की उम्मीद है। मौसम का यह रुख अगर बदला तो जल्द ही पहाड़ों पर बारिश और बर्फबारी भी होगी और ये बर्फबारी पूर्वांचल तक ठंड भी लेकर आएगा। अब अगर बात उत्तर प्रदेश के पड़ोसी राज्य बिहार की की जाए तो उत्तर बिहार में 6 नवंबर तक बदला बदला सा रहेगा मौसम का मिजाज। पूर्वानुमान की अवधि में उत्तर बिहार के जिलों में आसमान प्रायः साफ रहेगा तथा मौसम के शुष्क बने रहने का अनुमान है।
तो ये था लखनऊ व उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल व जानकारी। वीडियो को लाइक व शेयर करना न भूलें ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।